देश की स्वाधीनता के लिए असंख्य आंदोलन हुए, जिनमें कई क्रांतिकारियों की मौत हुई। ऐसी ही एक घटना के लिए 4 फरवरी 1922 के काले दिन को देश कभी नहीं भूल सकता। यह एक ऐसी घटना है जो इतिहास के लिहाज से तो महत्वपूर्ण है ही, साथ ही यह घटना प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए भी उतना ही आवश्यक है। amritsar के jallianwalabagh की ही तरह chourichoura में भी पुलिस ने अंधाधुंध फायरिंग कर कई लोगों की हत्या कर दी थी। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि क्या है chourichoura की घटना और इसके पीछे क्या कारण रहे हैं। हर घटना के पीछे कोई न कोई कारण तो होता ही है। आजादी के समय mahatmagandhi जी ने पूरे देश में असहयोग आंदोलन चलाया था, जिससे अंग्रेजों के दांत खट्टे हो गए। कहा जाता है कि chourichoura की घटना देश को और अधिक एकजुट करने में कामयाब रही थी। घटना में ज्यादातर लोग असहयोग आंदोलन से जुड़े हुए स्वयंसेवक थे, जो ग्रामीण अंचल में मदिरा और मांस के बहिष्कार को आगे बढ़ा रहे थे। 1 फरवरी 1922 को ऐसे ही एक स्वयंसेवक bhagwanaheer की uttarpradesh में gorakhpur के पास एक कस्बा chourichoura के तत्कालीन दारोगा गुप्तेश्वर सिंह ने पिटाई कर दी। जानकारी मिलने पर स्वयंसेवकों के दल ने bhagwanaheer की पिटाई के खिलाफ थाने तक जुलूस निकाला। उसके बाद की घटनाक्रम जलियांवाला की घटना की तरह ही हुआ। मुंडेरा बाजार में जुलूस निकालने वाले निहत्थे स्वयंसेवकों पर दारोगा गुप्तेश्वर सिंह ने पहले लाठी चार्ज करवाया और फिर गोली चलवा दी, जिसमें 3 स्वयंसेवक मारे गए। साथियों पर गोली चलता देख जुलूस में शामिल लोग उग्र हो गए और उन्होंने थाने में आग लगा दी, जिससे 23 सिपाही जलकर मारे गए थे। इस घटना को chourichoura कांड के नाम से जाना जाता है। घटना की जानकारी जब mahatmagandhi को दी गई तो उन्होंने असहयोग आंदोलन स्थगित करने का निर्णय ले लिया, जिसका उस समय काफी विरोध भी हुआ क्योंकि वो आंदोलन भी असहयोग आंदोलन का हिस्सा ही था। लोगों की मौत के बाद ब्रिटिश सरकार ने बौखलाहट में आकर chourichoura और आसपास मार्शल लॉ लागू कर दिया। इसके साथ ही घटना से दुखी होकर mahatmagandhi जी ने 12 फरवरी 1922 को राष्ट्रीय स्तर पर असहयोग आंदोलन को रोक दिया और 5 दिन के उपवास पर चले गए। उस समय jawaharlalnehru जेल में बंद थे और उनका मानना था कि गांधी जी ने यह फैसला बेहद जल्दबाजी में लिया। chourichoura की घटना के बाद एक बार फिर पुलिस का तांडव शुरू हुआ। घटना से जुड़े लोगों के साथ-साथ निर्दोष लोगों पर भी जमकर अत्याचार हुआ। बड़ी संख्या में लोगों पर gorakhpur सत्र न्यायालय में मुकदमा चलाया गया। घटना की हकीकत जाने बिना 172 लोगों को फांसी की सजा सुना दी गई। हाईकोर्ट में पैरवी के लिए 7 दिन का समय दिया गया। सत्र न्यायालय के निर्णय के खिलाफ हाईकोर्ट में पैरवी के लिए बाबा राघवदास आगे आए।
उन्होंने चंदा इकट्ठा कर इलाहाबाद उच्च न्यायालय में वाद दाखिल कराया। मुकदमा लड़ने के लिए महामना madanmohanmalvia से अनुरोध किया। वकालत छोड़ चुके महामना ने बाबा राघवदास के अनुरोध पर मुकदमे की पैरवी की और हाईकोर्ट में साबित कर दिया कि घटना गैर इरादतन थी। उनकी पैरवी का ही परिणाम रहा कि न्यायालय की 172 लोगों को हुई फांसी की सजा को 19 लोगों में परिवर्तित किया। साफ है कि इस मामले में बाबा राघवदास और महामना जैसे देशभक्त अगर आगे नहीं आए होते तो सभी 172 को फांसी के फंदे से लटका दिया जाता। इनमें से 151 लोग फांसी की सजा से बच गए। बाकी 19 लोगों को 2 से 11 जुलाई 1923 के दौरान फांसी दे दी गई। इस घटना में 14 लोगों को आजीवन कैद और 10 लोगों को 8 वर्ष सश्रम कारावास की सजा हुई। अंग्रेज सरकार ने मारे गए पुलिस वालों की याद में एक स्मारक का निर्माण किया था। स्थानीय लोग उन 19 लोगों को नहीं भूले जिन्हें मुकदमे के बाद फांसी दे दी गई थी। 1971 में उन्होंने शहीद स्मारक समिति का निर्माण किया। 1973 में समिति ने झील के पास 12 मीटर ऊंची एक त्रिकोणीय मीनार निर्मित की जिसके तीनों फलकों पर गले में फांसी का फंदा चित्रित किया गया। इस स्मारक के पास ही स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित एक पुस्तकालय और संग्रहालय भी बनाया गया है। क्रांतिकारियों के याद में कानपुर से gorakhpur के मध्य में चौरी चौरा एक्सप्रेस नामक एक रेलगाड़ी चलाई गई। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी ऐसी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें।